नमस्कार दोस्तों, मैं पुदार नेहा एस्ट्रोलॉजर अपने YouTube channel nine planet solutions में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे एक नॉर्मल विषय पे। हमें सपने सपने ना कई लोग आ जाते हैं मेरे को फ़ोन करके भी पूछते हैं कि हमने रात को ये सपना देखा तो इसका क्या मतलब था, तो हम आज इसके बारे में बात करेंगे। सपने हमें बहुत अलग-अलग तरह के आते हैं। सपने हमें रूटीन में तो वही आते हैं मोस्टली जो हम दिन भर सोचते हैं, वही हम उसी की कल्पना करते हैं, उसी का इल्यूजन लेवल रहता है, तो वही हमारे को सपनों में आ जाते हैं। लेकिन कुछ सपने ऐसे आते हैं जो हमारी आने वाली उन्नति को लेके आते हैं, जो हमने सोचा नहीं होता लेकिन वो भी हमें सपना दिखता है। इसका मतलब ये होता है कि हमें भगवान हमें कोई संदेश देना चाह रहे हैं, हमारे ग्रह हमें कोई संदेश देना चाह रहे हैं, वो संदेश वाहन सपने आते हैं। जैसे सब्जियां या फल हम जब सपने में खाते हैं तो उनका क्या मतलब होता है, वो सपना हमें क्यों आया। हम, मैं आज आपको कुछ फलों की जानकारी दूंगी। मान लीजिए हमने बादाम सपने में बादाम खाते देखा। बादाम खाने, सपने में बादाम खाने का मतलब क्या है, क्यों आया ये सपना? इसका मतलब ये है कि आपके भविष्य में सुख की प्राप्ति होने वाली है, आपको कुछ ना कुछ सुख मिलने वाला है, इसलिए आपने खुद को सपने में बादाम खाते हुए देखा। उसके बाद हम बात करते हैं अमरूद। अमरूद क्यों खाते हुए देखा हमने? अगर अमरूद को तोड़ के खाते हुए देखा, हमने अमरूद पकड़ा, मुंह में नहीं डाला, उसको पहले तोड़ा फिर उसको खाया, उसका क्या मतलब है? धीरे धीरे आने वाली परेशानियां हमसे दूर जा रही हैं, इस वजह से हमें ये वाला सपना आता है। आम, आम राजा है तो राजा जैसा फल भी देगा। आम पीले रंग का है, जुपिटर का रंग लिए बैठा है, सूर्य का रंग लिए बैठा है, राजा है, तो इसलिए आम हमें पैसा देता है, मान सम्मान देता है, वृद्धि देता है, ग्रोथ देता है। अगर हम सपने में आम खाते, खुद को आम खाते देखते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा वृद्धि आने वाली है, पैसा आने वाला है, ग्रोथ मिलने वाली है। अगली बात करते हैं हम आंवले की। आंवला हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। हेल्थ, लोग जो भी हेल्थ के लिए अपना बहुत ध्यान रखते हैं वो आंवला ज़रूर खाना पसंद करते हैं। अगर आपने सपने में अपने आप को आंवला खाते हुए देखा है तो इसका मतलब ये है कि आपके भविष्य में किसी तरह की आपको कुछ मिलने वाला है, कोई अपॉर्चुनिटी आने वाली है, जो हमने खुद को आंवला खाते हुए देखा है। इसी प्रकार से और भी फल हैं और भी सब्जियां हैं, हम धीरे-धीरे इन सब चीज़ की व्याख्या करेंगे। आज के लिए इतना ही। मेरे YouTube channel nine planet solution को सब्सक्राइब कीजिए, LIKE कीजिए, शेयर कीजिए, लोगों को भी पता चले कि किस फल का सपना देखने से क्या होता है। धन्यवाद।